Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस सेट का यह उन्नीसवां प्रैक्टिस सेट है, जैसे कि एमपी वर्ग टू, वर्ग three and UPTGTPGT, UPLTGREAD, BPSC TRE four और अदर स्टेट सभी Physical Education competition exam के लिए डेली बेसिस में मैं प्रैक्टिस आपको करा रही हूँ। थ्योरी सेशन आप डिटेल में अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो चैनल के Playlist में जाइए, वहाँ सभी चैप्टर का चैप्टर वाइज Playlist बना हुआ है और थ्योरी सेशन अच्छे से पढ़ाया गया है। और बहुत सारे MCQs भी मैंने कराया हुआ है, BPSC TRE 3 में कराया है, TRE 2 में कराया है, उससे पहले कराया है, सभी आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है और मैं डेली बेसिस पे तो करा ही रही हूँ और इसके बाद भी मैं कराती रहूँगी जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा शिक्षा के बड़े क्षेत्र का वह अंग है जो बड़ी मांसपेशियों से होने वाले कार्य तथा उससे संबंधित प्रतिक्रियाओं से संबंध रखता है। यह परिभाषा किसने दी है? तो मैंने आपको बताया है कि जहाँ संपूर्ण क्षेत्र या क्षेत्र शब्द की बात आ जाए तो वहाँ पे आपका हो जाएगा जे बी नैश का परिभाषा। मैंने की पॉइंट बताया हुआ है शारीरिक शिक्षा का अर्थ परिभाषा वाले वीडियो को देखिए दोस्तों, एक घंटा का वीडियो है, वो भी उसमें सभी शारीरिक शिक्षा की परिभाषाएं दिया गया है, वो भी की पॉइंट ट्रिक के साथ, जो आप हमको हमेशा याद रहेगा और एग्जाम में सही आंसर टिक करने की आसानी होगी। तो संपूर्ण क्षेत्र देखते ही आप जे बी नैश लगाएंगे और संपूर्ण शिक्षा शब्द और शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक दृष्टिकोण देखते ही आप चार्ल्स ए बुचर लगाएंगे। और रोजालिंड कैसिडी जो है भीतरी व्यक्ति के भीतरी अनुभव के कारण होने वाले परिवर्तन शब्द जहाँ पे आएगा वहाँ पे आप रोजालिंड कैसिडी लगाएंगे। और जहाँ पे अनुभवों का सामूहिक प्रभाव के साथ विशेष व्यक्ति विशेष की प्रक्रिया शब्द, प्रोसेस शब्द आएगा, वहाँ डेलबर्ट आब्रेट यूफर की परिभाषा रहेगी। जहाँ शारीरिक क्रिया शब्द आएगा वहाँ जे एफ विलियम्स का, जहाँ संतुलित अनुभव की बात आएगा और चरम सीमा वहाँ ब्राउनवेल आपका राइट आंसर होगा। और सामाजिक व्यवहार में परिवर्तन शब्द आएगा तो वहाँ सी सी कोबेल की परिभाषा होगी। क्वेश्चन नंबर टू है, चेचक, छोटी माता, तपेदिक किस माध्यम से फैलने वाले संक्रामक रोग है? Small pox, chicken pox, tuberculosis etcetera are infectious disease that spread through which which medium. तो दोस्तों चेचक जो है यानी कि स्मॉल पॉक्स, यह वेरियोला वायरस से फैलता है और इसका जो है इफेक्ट करने वाला वायु के माध्यम से फैलता है।
ठीक है। एंड जो छोटी माता है, ये चिकन पॉक्स बोला जाता है, वो भी वायरस से फैलता है, चिकन पॉक्स छोटी माता वेरिसेला वायरस से। एंड जो आपका तपेदिक यानी ट्यूबरकुलोसिस टीबी है, जिसे क्षय रोग भी बोला जाता है, यह माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से फैलता है। ये तीनों के तीनों रोग जो है संक्रामक रोग है, वायु के द्वारा यह फैलते हैं, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में चले जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश के विरुद्ध मैराडोना ने शतक का गोल किया था? तो दोस्तों मैराडोना ने शतक का गोल किस देश के विरुद्ध किया था? तो इन्होंने प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी है मैराडोना। ये 22 जून 1986 को खेले गए विश्व कप फुटबॉल मैच को के क्वार्टर फाइनल में अपना सौवां गोल इंग्लैंड के विरुद्ध किया था। कब? 22 जून 1986 को इंग्लैंड के विरुद्ध। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, सुशील कुमार किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन पढ़ते ही आंसर आप दे दिए होंगे, तो कुश्ती यानी रेसलिंग से संबंधित है दोस्तों। जैसा कि सुशील कुमार ने 2008 बीजिंग ओलंपिक में कांस्य पदक और 2012 लंदन ओलंपिक में रजत पदक जीते और जीतकर लगातार दो ओलंपिक मुकाबलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने थे। उसके बाद आपकी पीवी सिंधु बनी। उसके बाद इस बार जो है पेरिस ओलंपिक 2024 में नया रिकॉर्ड मनु भाकर ने दो कांस्य पदक जीतकर एक ही ओलंपिक में दो कांस्य पदक या दो पदक जीतने वाली पहली महिला भारतीय बनी है मनु भाकर, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पाठ योजना के उद्देश्य होने चाहिए। तो दोस्तों कोई भी आप पाठ योजना बनाते हैं तो सबसे पहले ये आपको ध्यान में आता है कि हम किस लिए बना रहे हैं, यानी विषय पर ध्यान होना चाहिए, ठीक है, सब्जेक्ट पर ध्यान होना चाहिए, हमेशा focus on the subject matter, उसी पे पाठ योजना का ध्यान होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, गामक कौशल सीखने की उत्तम विधि है, the best method of learn motor skill. दोस्तों ये क्वेश्चन आप जरूर ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन घुमा घुमा के पूछता है। इस बार भी पूछा था कि मोटर कौशल सीखने की उत्तम विधि क्या है, तो वो है आपका अभ्यास, यानी कि प्रैक्टिस। सीखने की, खुद की सीखने की बात करेगा तो अभ्यास प्रैक्टिस लगाएंगे, लेकिन सिखाने की बात कहेगा शारीरिक शिक्षा में तो वहाँ पे आपका इमिटेशन, ऑब्जर्वेशन, यानी कि आपका प्रदर्शन अनुकरण विधि हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, टेनिस फोरहेड में कौन सी वक्ष पेशी का प्रयोग किया जाता है? Which chest muscles is used in tennis forehand. तो दोस्तों टेनिस फोरहेड में जैसे क्या हो रहा है कि आप टेनिस को मार रहे हैं यानी फेंक रहे हैं एक प्रकार से, तो वहाँ पे थ्रोइंग मसल्स कौन सी मसल्स होती है, तो हमारे वक्ष की जो पेशी होती है पेक्टोरेलिस मेजर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा।
पेक्टोरेलिस मेजर जिसे थ्रोइंग मसल्स बोलते हैं, एंड, uh, आपका सेरेटस एंटीरियर को बॉक्सर मसल्स बोलते हैं, लैटिमस डोर्सी को rowing muscles and deltoid and latissimus dorsi को swimmer muscles, talar muscles sartorius को, मलखम या राइडर मसल्स एडक्टर मंगस को, लिफ्टर मसल्स डेल्टॉइड को, कॉफ मसल्स गैस्ट्रोनिमियस को, ठीक है, and, uh, right climber muscles latissimus dorsi को। आगे की ओर झुकने में कौन सी मांसपेशी संकुचित होती है? तो quadriceps muscles. Question number 8 है, निम्न खाद्य पदार्थों में से किसमें कैलोरी सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है? Which of the following food items has the highest amount of calories. तो दोस्तों जो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है कैलोरीज की बात कर रहा है, संपूर्ण आहार की बात नहीं कर रहा है। तो कंप्लीट डाइट अगर पूछता है तो आप जानते हैं कि दूध होता है, बट यहाँ पे कैलोरी जो है सबसे ज़्यादा इसमें पाई जाती है मक्खन, क्योंकि मक्खन क्या है, ये वसा है, और सबसे ज़्यादा कैलोरी जो है आप जानते हैं कि 1 ग्राम वसा में 9.1 कैलोरी, अ, पाया जाता है, जबकि 1 ग्राम कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन में 4.1 कैलोरी ऊर्जा मिलती है। तो यहाँ पे मक्खन जो है वसा का सबसे अच्छा स्रोत है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा कैलोरी पाई जाती है मक्खन में, यानी बटर में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट्स, अ, 9 है कि एड्स नहीं फैलता है, AIDS is not spread by, तो यहाँ पे नहीं फैलता है तो सबसे पहले देखेंगे फैलता किससे किससे है, तो सेक्सुअल ट्रांसमिशन से फैलता है, सैकिंग हैंड्स विद इससे नहीं फैलता है, ब्लड ट्रांसमिशन से फैलता है, रक्त प्रेशर से, एंड माँ से शिशु प्रेशर से, ठीक है, मदर टू चाइल्ड ट्रांसमिशन। तो इन तीन कारणों से ही फैलता है एड्स, और चौथा कोई कारण नहीं होता है, याद रखिएगा। तीन चीज़ें याद है तो आप क्वेश्चन का आंसर आराम से दे लेंगे। तो यहाँ पे ग्रस्त व्यक्ति से हाथ मिलाने से नहीं फैलता, जो ग-, लोगों के मन में गलत धारणा पहले थी। क्वेश्चन नंबर 10 है, वॉलीबॉल कोर्ट की माप क्या है? तो क्वेश्चन सुनते हैं, आंसर आपने दे दिया होगा। अठारह गुणे नौ मीटर होती है, जिसमें अठारह गुणे नौ मीटर होती है वॉलीबॉल कोर्ट की माप। और वॉलीबॉल में बॉल का जो भार होता है 260 ग्राम होता है और उसका व्यास 65 से 70 सेंटीमीटर होता है। प्रत्येक टीम में 6 खिलाड़ी होते हैं, 6 अतिरिक्त खिलाड़ी स्थानापन्न होते हैं। इसको इंडोर के लिए साढ़े बारह सेंटीमीटर, साढ़े बारह मीटर ऊंचाई होना चाहिए हॉल की। क्वेश्चन नंबर 11 है, हृदय की मांसपेशियां किस प्रकार की होती हैं? What type of muscles does the heart, heart web. जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि हृदय, अ, ऐच्छिक अनैच्छिक और हृदय पेशियां होती है, तो हृदय क्या होती हैं? अनैच्छिक होती हैं। जीवन प्रयत्न हमारे, हम उठते सोते जागते कभी भी हृदय धड़कता रहता है, जब ये धड़कना बंद कर देगा तो हमारी मृत्यु हो जाएगी, ठीक है। लेकिन जो इसकी स्ट्रक्चर है, संरचना है, वो रेखित की तरह है, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, व्यायाम का श्वसन संस्थान पर होने वाला प्रभाव है। What is the effect of exercise on the respiratory system. तो दोस्तों जो व्यायाम होता है, जैसे कि आप जानते हैं कि जो आप साधारण स्थिति में होते हैं तो आपका जो हार्ट रेट होता है बहत्तर प्रति मिनट होता है, जो बर्थ रेट होता है आपका ब्रेथ रेट श्वसन दर, वो कम से कम बारह से अठारह या सोलह से बीस इस तरीके से होता है। बट जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो उस कंडीशन में आपका हार्ट रेट एक सौ अस्सी प्रति मिनट पहुंच जाता है और आपका जो श्वसन दर होता है चालीस से पचास प्रति मिनट पहुंच जाता है। तो उसके बाद जब आप डेली प्रैक्टिस करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो जब आप एक प्रशिक्षित हो जाते हैं तो उस कंडीशन में आपका क्या हो जाता है कि हार्ट रेट जो सामान्य स्थिति में बहत्तर रहता है, व्यायाम के समय एक सौ अस्सी हो जाता है, लेकिन प्रशिक्षित होने पर वही हार्ट रेट हृदय धड़कन चालीस से पचास प्रति मिनट हो जाता है। जो आपका श्वसन दर सामान्य अवस्था में सोलह से अठारह या सोलह से बीस बार होता है और एक्सरसाइज करते समय आपका चालीस पचास हो जाता है, लेकिन जब आप प्रशिक्षित हो जाती है तो आठ से दस बार हो जाता है, यानी घटता है। और जो है आपकी इच्छा शक्ति में वृद्धि होती है, आपके एंडोरेंस यानी पावर में, सहन शक्ति में वृद्धि होती है। तो यहाँ पे जो इच्छा शक्ति में वृद्धि बढ़ जाती है, विल पावर आपका इंक्रीज होता है एंड श्वसन क्रिया की दर में कमी होती है। आपने देखा व्यायाम के समय पूछेगा तो एक सौ अस्सी, साधारण स्थिति में बहत्तर, और प्रशिक्षित में पूछेगा तो चालीस से पचास, श्वसन दर की बात हो रहा है तो साधारण स्थिति में पूछेगा तो बारह से बीस बार या बारह से अठारह। अगर आपका व्यायाम करते समय चालीस से पचास और प्रशिक्षित हो जाएंगे तो आठ से दस बार, यानी श्वसन क्रिया की दर में कमी हो रही है कि नहीं, ठीक है। एंड हृदय दर में भी कमी होती है, यहाँ पे सहन शक्ति में वृद्धि, ठीक है। डेली एक्सरसाइज करने से आपके अंदर जो एंड्योरेंस पावर होता है वो बढ़ता है, इंक्रीज स्टेमिना। तो स्टेमिना और एंड्योरेंस दोनों एक ही शब्द है, आप एग्जाम में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों चीज़ें आपकी श्वसन व्यायाम का जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम पर प्रभाव पड़ेगा। यहाँ पर श्वसन तंत्र पर पूछा है तो उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, वह कौन सा फ्रैक्चर है जिसमें हड्डियों के कुछ हिस्से में ब्रेक आ जाता है? Which of the fracture in which some part of the bone breaks. तो दोस्तों वो होता है आपका ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। कौन सा फ्रैक्चर होता है? ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर, जो छोटे बच्चों में अक्सर होता है। उसमें हड्डियाँ टूटती नहीं बल्कि क्या हो जाती हैं, मुड़ जाती हैं किसी आघात से। तो दोस्तों आपको अगर फ्रैक्चर के बारे में पूरे अच्छे ढंग से पढ़ना है तो आप स्पोर्ट्स मेडिसिन के Playlist में जाइए और सभी प्रकार के हड्डी के चोटों के बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है, जरूर उसे देखिए।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, अनुशासन, ईमानदारी, आकर्षक व्यक्तित्व किसके गुण हैं? Discipline, honesty, attractive personality are the quality of whom. तो ये सभी क्वालिटीज है लीडर के, और ये सभी चीज़ें Physical Education टीचर में होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, विभिन्न संस्थानों के खिलाड़ियों के मध्य, विभिन्न संस्थानों के खिलाड़ियों के मध्य आयोजित होने वाली प्रतियोगिता कहलाती है। तो दोस्तों विभिन्न संस्थानों, एक संस्था से दूसरे संस्था के बीच जो आयोजित होती है प्रतियोगिता उसे हम एक्स्ट्रा म्यूरल कहते हैं। और जब एक संस्था के अंदर, चार दीवारी के अंदर जो प्रतियोगिता आयोजित होती है उसे हम एक्स्ट्रा म्यूरल, इंट्रा म्यूरल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सामान्यतः पाठ्यक्रम को समझा जाता है। तो पाठ्यक्रम क्या होता है? किसी संस्था के द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम होता है, उसी के अनुसार सभी टाइम टेबल बनते हैं। तो किसी संस्था के द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम, किसी संस्था के द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शारीरिक विकलांगता होती है, physical disability is caused by. तो दोस्तों जो फिजिकल डिसेबिलिटीज होती है, शारीरिक विकलांगता होती है, वह असंतुलित आहार यानी कि संतुलित आहार न लेने से अथवा कुपोषण के कारण, कुपोषण मतलब संतुलित आहार आपको अच्छा से मिल नहीं रहा है, जितना कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल, ये सभी संतुलित उचित मात्रा में हमारे भोजन में आवश्यक होने चाहिए, उसी को हम संतुलित आहार, बैलेंस डाइट कहते हैं। तो ये चीज छः में से किसी चीज़ की कमी आपको हो जाती है तो आप कुपोषण के शिकार हो जाते हैं, विभिन्न प्रकार के रोग होने लगते हैं और आप शारीरिक डिसेबिलिटी या फिजिकल डिसेबिलिटी के शारीरिक विकृतियाँ, बहुत प्रकार की विकृतियाँ आने लगती हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कुपोषण के कारण, ड्यू टू मेलन्यूट्रिशन एंड रोग के कारण, ड्यू टू डिजीज। ठीक है, यहाँ पे आपका option number B and D दोनों राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, किसी शोधकर्ता के लिए सबसे अच्छी शोध समस्या क्या हो सकती है? तो वह जो एक, जो उसकी शोध निदेशक द्वारा सुझाया गया हो। नो दोस्तों, कोई शोध निदेशक की कोई भी चीज़ आपको सुझाएगा तो वो आपके लिए सबसे अच्छा शोध समस्या नहीं हो सकती। वह एक जो दूसरे द्वारा प्रयास किया हो वो भी नहीं हो सकता, उनके स्वयं की समस्या वो भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्न में से क्या वंशानुक्रम का विषय है? Which of the following is object of inheritance. दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसा है कि आपको लगेगा कि बहुत इजी है और अक्सर ऐसे ही क्वेश्चंस पे लोग गलती करते हैं। आपको ध्यान से देखना होगा कि क्या वंशानुक्रम का विषय है। जैसे बिहेवियर है, या आप जन्म के बाद सीखते हैं, मैनर और मैं मैनर, ढंग और जो शिष्टाचार है वो आप जन्म के बाद समाज में रहकर सीखते हैं। हैबिट्स और दिनचर्या, आदत और दिनचर्या, हैबिट्स और रूटीन, डेली रूटीन आपका कैसा है, कैसी आदतें हैं, ये सभी आप भी जन्म के बाद सीखते हैं। बट जो हमारा पर्सनालिटी जो होती है, हमारे शरीर का आकार, प्रकार, रंग और जो हमारा आ, सभी चीज़ें हैं, तो ये वंशानुक्रम का विषय है। पर्सनालिटी, पर्सनालिटी में आपका वंशानुक्रम और इन वातावरण दोनों आता है, बट यहाँ पे वंशानुक्रम जो है personality traits, option number B personality traits, व्यक्तित्व के लक्षण जो है आपका वंशानुक्रम का विषय है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बीस है, हार्वर्ड स्टेप टेस्ट का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? Harvard step test was created by, तो आप सबको पता है उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसीन ब्रोहा ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में व्यक्तियों की कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस क्षमता, हृदय मांसपेशी और रक्त की क्षमता को मापने के लिए, एरोबिक क्षमता को मापने के लिए बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सीखने की स्थानांतरण का सिद्धांत किसने, कौन सा है? तो सीखने के स्थानांतरण के सिद्धांत के अंतर्गत औपचारिक मानसिक अनुशासन का सिद्धांत, समान तत्वों का सिद्धांत, समानीकरण का सिद्धांत, जागृत आदर्शों का सिद्धांत, दो कारक का सिद्धांत प्रमुख है, जिसमें से आपको यहाँ पे हो जाएगा समान तत्वों का सिद्धांत। ठीक है, आइडेंटिकल एलिमेंट्स थ्योरी, समान तत्वों का सिद्धांत। तो समान तत्वों का सिद्धांत थॉर्नडाइक ने दिया है। थॉर्नडाइक का मानना है कि विषय वस्तु तथा प्रक्रियाओं में समानता होती है। मनुष्य के कुछ विशेष आदर्श व लक्ष्य होते हैं तथा जब वे उन क्षेत्रों में कार्य करते हैं जहां उनके लक्ष्य समान होते हैं, यहाँ प्रशिक्षण का स्थानांतरण होता है। जब राशियाँ समान हो तब स्थानांतरण जहाँ ज़्यादा प्रभावी होती है। तो ये सीखने के स्थानांतरण के सिद्धांत हैं। जबकि आप जानते हैं सीखने का स्थानांतरण, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग तीन प्रकार के होते हैं, सकारात्मक, नकारात्मक, शून्य स्थानांतरण। ठीक है, जब पहले का ज्ञान नए कार्य सीखने में हेल्प करे, सहायता करे तो वो पॉजिटिव ट्रांसफर है, सकारात्मक स्थानांतरण। जब पहले का ज्ञान न्यू कार्य करने में बाधा उत्पन्न करे तो वो नकारात्मक स्थानांतरण है। जब पहले का कार्य नया कार्य सीखने में न मदद करे न बाधा उत्पन्न करे तो वो शून्य स्थानांतरण है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, लीग प्रतियोगिता को कहते हैं। तो दोस्तों आप सबको पता है लीग लीग प्रतियोगिता को राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहा जाता है। लीग टूर्नामेंट को राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहा जाता है। यह इस प्रकार के टूर्नामेंट में सभी टीमों को एक दूसरे के साथ खेलना होता है। यह टूर्नामेंट दो प्रकार का होता है, सिंगल लीग और डबल लीग। सिंगल लीग में प्रत्येक टीम केवल एक बार दूसरी टीम के साथ खेलती है और उसको कुल मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र होता है N N minus one upon two. और डबल लीग में प्रत्येक टीम को दूसरी टीमों के साथ दो बार खेलना पड़ता है और कुल मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र एन एन माइनस वन होता है। और लीग टूर्नामेंट में फिक्सचर डालने की विधियाँ साइकिल, टेबुलर, स्टेयरकेस मेथड होता है। तीन विधियाँ होती हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, एक स्वस्थ व्यक्ति में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या होती है। The number of white blood cells in healthy person. तो दोस्तों एक स्वस्थ व्यक्ति में पाँच हज़ार से ग्यारह हज़ार प्रति क्यूबिक मिलीलीटर होता है, तो यहाँ पे पाँच हज़ार से नौ हज़ार आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो वाइट ब्लड सेल्स होता है हमारे इम्यूनिटी पावर और रोगों से रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, लाल रक्त कणिकाओं का उत्पादन कहाँ होता है? Where are the red blood cells proceed. तो रेड ब्लड सेल्स का जो निर्माण होता है बोन मैरो में होता है, जो हमारी लंबी अस्थियाँ होती है उसमें खोखला भाग होता है जिसे हम हैवर्सियन नाल कहते हैं। उसमें स्टेम कोशिका होती है जिसमें बोन मैरो होता है, उसी में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है और भ्रूणावस्था में यकृत यानी लीवर में होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित स्वास्थ्य संकल्पनाओं में से कौन सी संकल्पना नवीनतम है? तो जो which of the following health concept is the latest latest. जैसे कि इसकी स्वास्थ्य संकल्पनाएं मुख्य रूप से चार हैं, जैसे फिजिकल, मेंटल, सोशल, स्पिरिचुअल, यानी सामाजिक, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक। तो आध्यात्मिक इसमें नहीं दिया है तो आध्यात्मिक से धार्मिक आपको रिलेट किया जा सकता है, तो यहाँ पे उस प्रकार से हो जाएगा धार्मिक संकल्पना यानी कि रिलीजियस। यहाँ पे धार्मिक नहीं देगा तो आपका स्पिरिचुअल यानी कि आध्यात्मिक आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि आध्यात्मिक व्यक्ति के आत्मिक शांति पर बल देता है यह, जो नैतिक मूल्यों, संहिताओं, अभ्यासों, चिंतन आदि के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, शरीर का सत्तर परसेंट हिस्सा बना होता है। Seventy percent of the body is made up. तो आपको पता है पानी से हमारा जो बॉडी है सत्तर परसेंट जो है पानी से बना हुआ है, इसमें इसकी मात्रा लगभग दो तिहाई तक पाई जाती है। हालांकि यह एक नवजात शिशु में इसका भार जो है पचहत्तर परसेंट होता है पानी का, और एक वयस्क पुरुष में साठ से सत्तर परसेंट और वयस्क महिला में पैंसठ से साठ परसेंट होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि वॉलीबॉल में मांगा गया टाइम आउट कितने समय के लिए होता है? प्रत्येक पारी में दो टाइम आउट तीस तीस सेकेंड का होता है दोस्तों वॉलीबॉल में, याद रखिएगा, और टेक्निकल टाइम आउट साठ सेकेंड का होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, दी गई सामग्री का वजन के अनुसार घटता क्रम बताइए। तो डिस्कस थ्रो का क्या होता है दोस्तों? डिस्कस थ्रो है महिलाओं के लिए एक के जी, पुरुषों के लिए दो के जी। साठ फुट में क्या होता है? टू पॉइंट साठ फुट का वजन कितना होता है गोला फेंक का?
Seven point two six zero kilogram पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए चार के जी। और जेवलिन थ्रो महिलाओं के लिए छः के छः ग्राम, छः सौ ग्राम और पुरुषों के लिए आठ सौ ग्राम होता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा घटता क्रम में लिखना है, सबसे ज़्यादा किसका है? साठ फुट का, तो टू हो जाएगा। उसके बाद डिस्कस थ्रो पुरुषों के लिए दो के जी, महिलाओं के लिए एक के जी, तो वन हो जाएगा। उसके बाद जेवलिन छः सौ ग्राम महिलाओं के लिए, आठ सौ ग्राम पुरुषों के लिए, तो थ्री हो जाएगा। तो टू वन थ्री कहाँ दिख रहा है आपको? ऑप्शन नंबर डी में। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, शरीर में सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी होती है? What is the longest muscles? Longest यानी लंबी पूछा है, बड़ा नहीं पूछा, लार्जेस्ट नहीं पूछा है। तो लॉन्गेस्ट पूछेगा तो आपको सार्टोरियस, आपको सबको पता है, सार्टोरियस मसल जो है हमारे शरीर की सबसे लंबी मसल्स है, या जांघ में पाई जाती है, या कमर को मोड़ने, घुटने को मोड़ने और सीधा रखने में, सीधा खड़े होने में सहायता करती है। और सबसे बड़ी मसल्स कौन है? तो ग्लूटियस मैक्सिमस है, ठीक है, ग्लूटियस मैक्सिमस हमारे कुल्ले की। और सबसे छोटी हमारे कान की स्टेपीडियस, सबसे मजबूत जो है हमारे मैंडिबल हड्डी निचले जबड़े पर लगा हुआ मसल्स मसेटर मसल्स होता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, जहाँ खेलों में सामाजिक मूल्यों के मापन का आधार प्रतियोगिता में सफलता माना जाता है, वहाँ पर खिलाड़ी के अधिक महत्व देते हैं। तो जहाँ पे खेलों में सामाजिक मूल्य के मापन के आधार पर प्रतियोगिता में सफलता ही मेन चीज़ माना जाता है, तो खिलाड़ी अधिक किसको महत्व देंगे? तो खिलाड़ी अधिक उपलब्धि की आवश्यकता को महत्व देंगे, ठीक है, नीड फॉर अचीवमेंट को ज़्यादा महत्व देंगे, ठीक है। तो ये था आज के सेशन में तीस एम सी क्यू क्वेश्चंस। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके, और जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए, हम सब मिलकर उस क्वेश्चन का सॉल्व करेंगे। और जिसमें कुछ त्रुटियां रह जाती है मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में उसको क्लियर कर देती हूँ, आप टेंशन न लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।